आप अपनी website को comeback link बना कर भी Google पर rank कर सकते हैं लेकिन ranking हमें चाहिए होती है permanent तो permanent ranking के लिए हमें quality backlinks की जरूरत पड़ती है आज हम बात करने वाले हैं अगर हम quality backlinks बनाते हैं तो उसके लिए क्या क्या हमें website के अंदर चेक करना चाहिए, कौन कौन सी mistake नहीं करनी चाहिए और इसके साथ अगर आप backlinks परचेस नहीं कर सकते हैं क्योंकि quality backlinks, mostly जो quality की websites हैं वो आपको paid की सुरत में backlinks offer करती हैं अगर आप paid की सुरत में backlinks को purchase नहीं कर सकते तो उसकी जगाबर आपको क्या करना चाहिए अगर आपने already गलती कर लिए और आपने toxic या shady backlinks अपनी website के लिए बना लिए या scam website पर अपनी website के लिए backlinks बना लिए तो उसको कैसे remove करते हैं डिटेल में जाने से पहले आपको एक बात बताता चलू हमारी यह पूरी सीरियस हमने स्टार्ट किया वाट नो टू डू क्या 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 आपने नहीं करना अगर आप website से earning करना चाहते हैं तमाम वीडियो देखेंगे इसमें अपना personal experience शेयर किया मतलब अपनी स्टोरी आपके साथ शेयर किया कौन सी mistake आपने नहीं करनी जो हम से हुई और आप ना करें पूरी सीरिस आपके लिए बहुत फाइदा मैंना है क्वाल्टी बैकलिक्स के जानने से पहले आपको यह जानना बहुत जुरूरी है कि हमें बैकलिक्स बनाने बिसिकली क्यों चाहिए माना कि आपने website को रेंक कर लिया बगहर विद आउट एनी बैकलिक्स आपकी website रेंकर गी आपको बता है आज के जमाने में कितने SEO ऐसे एक्सपर्ट बैते हैं SEO एनलाइजर जो आपके website को एनलाइज करेंगे और इसमें देखेंगे कि बहुत ही लो competition keyword को आपने long tail keyword को target किया होगा उसकी जगह पर आप अपनी website बनाएंगे उसको replicate कर देंगे थोड़े ही मनत बाद आपकी website धडाम नीचे तो आपको इसलिए जो quality backlinks को बनाना बहुत जरूरी है क्योंकि long term हमारी ranking के लिए हमें website की DO और PA बहुत जरूरी होता है को वाजय हो जाएगी for example आप अपने बच्चे को कोई computer course करवाना चाहते हैं तो आप उसी टीचर के पास लेकर जाएंगे जिन्होंने आरेडी इसमें specialization की हो या आरेडी आपकी अहमियत को जानता है कि आप जिस website से backlink लेने जो आपकी website को refer कर रहे है जिस website से backlink आपकी website पर आ रहे है आपकी website पर visitor आ रहे है तो उसको कैसे declare करना toxic declare करना है quality back links declare करना है या normal के तोर पर उससे consider करना है तो आज हम बात करेंगे कि कौन कौन सी चीज़ें हैं जो आपको चेक करने चाहिए quality back links के लिए अगर आप किसी website पर back links बनाने जाते हैं तो हमें पता होना चाहिए कि इसका quality back links है या normal links है या toxic है या बिल्कुछ scam links हमारे लिए होगा इसको जानने से पहले अगर आपको ये वीडियो valuable लगे तो आप वीडियो को like कीजेगा और चैनल को subscribe कीजेगा और अगर दूसरे इस तरह के जो normal links बनाकर बैठे हैं और अपनी website को rank कर रहे हैं तो उनके साथ भी must share कीजेगा वो भी इन्शाला दाला उनका भी बड़ा फाय अगर आप टेक पर काम करें तो वह website भी टेक के related हो सो आप उस पर backlink बिल्ड कर लें दूसरी reputable website हो reputable मतलब उसका domain authority, page authority अच्छी हो मार्किट में अच्छे तरीके से grow कारी, reputation हो ठीक है थर्ड चीज उसकी traffic अच्छी हो, traffic जैसा कि कुछ website की domain authority, page authority तो अच्छी होती है क्योंकि उन्होंने toxic backlinks या redirect लगाकर उसकी page authority, domain authority अच्छी की होते हैं लेकिन उस पर traffic नहीं होता, Google ने उसे penalize किया होता है, तो आपने must check करना है कि उसकी traffic भी अच्छी हो, इसके बाद में व लेक्स के अंदर आप backlink लें, जैसे article से backlink हो, ठीक है, profile backlink भी बहुत जादा अगर वो index हो जाएं Google में तो वो भी चल जाती है, तो आपने इन तमाम चीजों को check करना है, अगर आप देखें ये एक website के अंदर तमाम चीज़ें पाई जाती हैं, तो definitely quality backlinks consider होगा, और एक important or point क do follow backlinks और no follow backlinks के बारे में बात, कि do follow backlinks अगर हो तो जादा quality consider होगी, अगर no follow भी होगा लेकिन website अच्छी है, तो आपको वहाँ से link मेर रहा है, तो फाइदा जरूर होगा उसे भी, जी तो अब हम बात करते हैं, अगर आप paid की सुरत में अपनी website के लिए backlink, quality backlinks को purchase नहीं कर सकते हैं, तो आपको क्या करना चाहिए, सबसे पहले आपने LinkedIn पर profile create करने है, LinkedIn पर millions of users है, आप लोग जानते हैं, कि बहुत सारे visitor users हैं, जो वहाँ पर article पोस्टों को read करते हैं, अगर आप quality का वहाँ पर article write करें, इस बात का सबूत आपको इससे मिलेगा, कि आप कुछ भी search कर आपको वहाँ पर LinkedIn की जो website मिलती है, LinkedIn खुद LinkedIn की team खुद इस पर write नहीं करती है, यह different user है, different website owner है, जो वहाँ पर article लिखते हैं, वो article rank करता है, वो Google से user LinkedIn पर आता है, और LinkedIn से हमारी website पर आता है, तो इस तरीके से हम website पर traffic मी ले लेते हैं, और इसके साथ साथ हमें quality का backlinks मिल ज देख रहे हैं, तो आप ही निटे मस्ट कमेंट कीजएगा, लोगों का बहुत फाइदा होगा, हमारा फाइदा होगा, आपका फाइदा होगा, हम सब का मिल के फाइदा होगा, और beginners अगर कमाने लगेगा, तो वो ज्यादा अपनी मजीद अपने कारोबार को आगे बढ़ा स करें, इसका एक सिंपल ही हाल है, जिसके तरूजी सीमेल के तरूँ आपने Google Search Console बनाया, उस पर जाएं Google Chrome उपन करें, वहाँ पर गूगल पर जाएं और लिखें Google डिस्वाव टूल, लिखने के बाद में आपके पास डिस्वाव टूल उपन हो जाएगा, आप अपनी उस प् और आपकी वो तुमाम डुमेंड को, यूरल को रिमॉव करतेगा, जो आटमेटिकली बैक लिंक बने या स्कैब बैक लिंक होगे, जी तो अमीद करता हूँ, आपको वीडियो पसंद आई होगी, वीडियो पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा, वीडियो को पहुंच आएंगे, सो मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक आप मुझे जादे अपना क्या रखेगा, आला हाफिज, पाकिस्तान, जिन्दाबाद